Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am Piyush. तो यहाँ पर हम अपने DFCCIL exam 2021 के लिए अपना जो सेक्शन है History of Indian Railways and DFCCIL ये कवर कर रहे हैं। और आज आपकी क्लास नंबर 10 है। इससे पहले जिन लोगों ने नाइन्थ क्लास तक नहीं देखा है तो वो जाकर के पहले वो देखो, फिर आपको यहाँ से चीज़ें जो है क्लियर होनी शुरू होंगी। यहाँ पर हमने 1832 से लेकर के 1852 तक की कहानी कवर कर ली थी। अब हम 1853 से बात करेंगे और इससे पहले मैं आपको DFCCIL की पूरी History करा चुका हूँ और फिर आपका इसके अलावा जो रेल बजट हो गया ये सब मैंने आपको करा दिया है, ठीक है। तो वो भी कवर कर लेना अच्छे से। अब हम यहाँ पर बात करेंगे आपके 1853 के आगे से जो भी फैक्ट्स वगैरह बनते हैं अकॉर्डिंगली करते जाएँगे टाइमलाइन के अकॉर्डिंग, जिससे कि आपके माइंड में भी चीज़ें छपती जाएं और आप समझते जाओ, ठीक है। और एक चीज़ और, आप सारी की सारी क्लासेस को, जैसे आज मैंने कोई क्लास कराई तो उसकी सारी बातों को आपको लर्न कर लेना है आज के आज ही, ठीक है। फिर मैं कभी भी एक्सपेक्टेड टेस्ट आपका कोई भी ले लूंगा सो that आपको उसमें कोई दिक्कत ना हो और मैं भी डिसअपॉइंट नहीं होऊंगा, ठीक है। मुझे प्लीज़ आप लोग डिसअपॉइंट मत कर देना टेस्ट में, ये मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत से पढ़ाया है, बहुत डेडिकेशन से पढ़ाया है। अच्छा, मैंने आपसे अभी दो मिनट यार एक बात करना चाहूँगा, एक बार नीचे आते हैं फटाफट से। तो ये तो आपकी क्लास नंबर टेन है, चलो ठीक है, आगे देखो। अब यहाँ पर आज देखो, आ, अगर मैं आपसे बात करूँ, ये जो पूरा का पूरा History of Indian Railways है ना, ये आपका ना तीन क्लासेस में भी खत्म किया जा सकता था पूरा का पूरा, बस ऊपर ऊपर से मैं करा देता कि चलो हो गया। और बट इसमें ना आपको वो पूरा का पूरा जो इसमें आपको पूरी नॉलेज है ना, अंडरस्टैंडिंग है, वो ग्रेस्प ही नहीं हो पाती। और क्वेश्चंस तो कहीं से भी आते हैं, question ये नहीं देखते कि भाई यहाँ से आ रहा हूँ वहाँ से आ रहा हूँ। और मैंने यहाँ पर आपको जो कवर कराया है ना, वो जो मैंने आपको नॉलेज दी, अगर आपने सारी की सारी क्लासेस की हुई हैं तो आपको अपने अंदर जो एक स्ट्रॉन्ग चीज़ महसूस हो रही होगी ना, अंदर से आप अपने आप को मजबूत पा रहे होगे। वो जो मजबूती है वो कहाँ से आई है, क्योंकि आपने चीज़ों को समझा है, बहुत डीप से समझा है, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ पे आप देखो, आज भी आपकी कितनी है, फिफ्थ ऑफ मे हो रही है, ठीक है। क्या हो रही है, फिफ्थ ऑफ मे हो रही है। और आपकी एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने की last date I think twenty third है। और आपका जो History है ये पूरा का पूरा कुछ क्लासेस में मैं फिनिश करवा दूंगा पूरा का पूरा। हम यहाँ पे जो इंस्टीट्यूशंस है वो भी करेंगे और सारी चीज़ें कंप्लीट करेंगे, जो भी जोन्स वगैरह हैं, जो भी फैक्ट हैं या फिर फैक्ट्रीज वगैरह हैं आपकी रेलवेज की, वो सब भी कर लेंगे इसकी History के बाद में। तो ये सब निपटा के कुछ दिन में आपका पूरा का पूरा ये ट्वेंटी फोर मार्क्स आपके हाथ में आ जाएंगे, है ना। तो इस चीज़ को समझो कि मैं आपके लिए कितना ज़्यादा डेडिकेशन से चीज़ें प्रोवाइड कर रहा हूँ, कितनी मेहनत कर रहा हूँ और क्यों कर रहा हूँ। इसके पीछे पता सबसे बड़ा मोटो क्या है, मैंने ना जब स्टार्टिंग करी तो मुझे मुझे पढ़ाने का काफ़ी शौक था, तो मैंने स्टार्टिंग इसलिए करी थी। फिर जब मैंने कमेंट्स देखे ना, आप लोगों के कमेंट्स आए कि ऐसी ऐसी प्रॉब्लम आती है, और फिर मुझे याद है कि हाँ यार ये चीज़ें जो है मैंने भी अपने टाइम पे बहुत फेस करी हैं और मुझे भी अपने टाइम पे चीज़ें नहीं मिलती थी अकॉर्डिंगली, है ना। और कोई यहाँ पे दादा बोल रहा है, कोई सर बोल रहा है, कोई भाई बोल रहा है, तो इतना जो यहाँ पे प्यार मिलता है वही मुझे आपका जो है मोटिवेशन यहाँ पे सर्व करता है मेरे लिए। आपको पता है अभी जो सिचुएशन है ना, मेरी जो मेंटल सिचुएशन है, आप समझना कि मेरी फैमिली में ना अभी दो कोरोना पॉजिटिव लोग हैं मेरी फैमिली में, ठीक है। और मेरी भी सिचुएशन इतनी ज़्यादा कुछ खास नहीं है, बस लड़खड़ा के चल रहा हूँ। जब तक खैर चलूँगा तब तक तो आपको कराता रहूँगा चीज़ें, डोंट वरी। तो ये जो भी चीज़ें हैं ना, बट आपको कॉन्टीन्यूसली क्लासेस देने का जो मुझे मोटिवेशन आता है या फिर जो भी चीज़ें करा रहा हूँ ना, उसका बस मेन मोटो यही है कि एटलीस्ट आप लोगों को ना कुछ जो जो सच्चाई है, जो मेन कंटेंट है वो मिल पाए। आप लोग सच्चाई से उस चीज़ से आप अपने अंदर वो मजबूती महसूस करो यार, पढ़ाई की, पढ़ने की एक आप में ललक आनी चाहिए कि हाँ यार ये चीज़ें कंप्लीट करनी है, ऐसे ऐसे कंप्लीट की जाती हैं। पता नहीं यहाँ पे यूट्यूब पे भी ना मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि बच्चों को यहाँ पे इधर उधर भटका देती हैं या बहुत सारी चीज़ें हैं। मैंने भी अपने टाइम पे बहुत कुछ फेस किया है, तो उन दिक्कत वो दिक्कतें एटलीस्ट मैं आपको समझा पाऊँ, मेरे एक्सपीरियंसेस से आप वो है जो है प्रॉफिट ले पाओ, है ना, उन सभी दिक्कतों में ना पड़ो। तो यही सारी चीज़ें हैं यार, उसका प्रॉफिट उठाओ। और मैं आपके लिए बहुत कुछ कर रहा हूँ, एटलीस्ट मुझे अब टेस्ट में तो डीमोटिवेट मत करना जब भी मैं टेस्ट लूँ, ठीक है। और चलिए खैर शुरू करते हैं अब इन बातों का तो क्या ही है, शुरू करते हैं आज का सेशन। तो बिल्कुल फ्रेश माइंड से जो है देखते हैं। और देखो भाई यहाँ पे आपकी फिर यहाँ पे डेट आ जाती है 1853, ठीक है। इससे पहले की आई थिंक आपको सारी की सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और यहाँ पे आप बात को समझना थोड़ा सा, यहाँ पे पहले हम थोड़ी सी बात करेंगे लॉर्ड डलहौजी के बारे में, क्योंकि ये जो पैसेंजर ट्रेन है इंडिया में ये किसके वजह से आई, तो ये लॉर्ड डलहौजी की वजह से ही आई। और अगर मैं लॉर्ड डलहौजी की बात करूँ तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी को कहा जाता है फादर ऑफ Indian Railways, ठीक है। क्या बोला जाता है? Father of Indian railways. अब मैंने आपको जितनी बातें कल बताई थी ना, वो सभी आपके यहाँ पर काम में आने वाली हैं, वो आपके बेस का काम करेंगे अब सारी चीजों को समझने में। ये जो लॉर्ड डलहौजी है इसने क्या किया, ये कब से कब तक इंडिया का गवर्नर जनरल रहा है ये पता है आपको? तो ये ना 1848 से लेकर के 1856 तक गवर्नर जनरल रहा है, कहाँ का? इंडिया का। अब बात को समझना, जब ये आया तो इसने यहाँ पर 1852 में क्या बोला, इसने देखा भाई इंडस्ट्रियल रेलवेज जो है वो बढ़िया काम कर रही है, तो इसने क्या कहा कि अब अब मैंने आपको कल बताया था कि जितनी भी यहाँ पे इससे पहले इंडस्ट्रियल रेलवेज वगैरह बनाई जा रही थी वो किसके द्वारा बनाई जा रही थी, प्राइवेट जो कंपनीज थी उनके द्वारा बनाई जा रही थी। किसके द्वारा बनाई जा रही थी भाई? प्राइवेट कंपनीज के द्वारा। तो यहाँ पर लॉर्ड डलहौजी ने क्या बोला कि ये जो रेलवेज है ना, ये जो प्राइवेट कंपनी वाले ही बनाओ, लेकिन यहाँ पर जो ये आप जो रेलवे ट्रैक बनाओगे तो हम यहाँ पर आपको थोड़ा सा फायदा देंगे, फ्री में जमीन प्रोवाइड करवाएँगे और आपको पाँच परसेंटेज का कुछ यहाँ पे ये टैक्स का हिस्सा भी देंगे। सो दैट इसने क्या सोचा कि अगर ये प्राइवेट कंपनी वाले ही पूरा का पूरा रेलवे ट्रैक बिछा देंगे ना, तो मुझे कितना फायदा हो जाएगा और मैं पूरा का पूरा इंडिया में जो है एक तरीके से पैसेंजर ट्रेन यहाँ पर लेकर के आ पाऊंगा। तो पैसेंजर ट्रेन का जो पूरा का पूरा एक तरीके से विजन था लाने का, वो ये लॉर्ड डलहौजी का ही था। क्लियर है? तो फिर देखो अब क्या होता है, यहाँ पर डेट भी याद रखना आप।
सिक्सटीन अप्रैल 1853 ठीक है? ये देखो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सिक्सटीन अप्रैल 1853 क्या हुआ इस डेट को जो सबसे पहली पैसेंजर ट्रेन थी इंडिया की वो चलाई गई। ये डेट आप ध्यान में रखना, ये जो 16 अप्रैल है इसको भी ध्यान में रखना है। देखो अब जो पहली पैसेंजर ट्रेन थी इंडिया की, फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन, ये चलाई गई। अब इसके बारे में ना कुछ और फैक्ट हैं वो आपको पता होने चाहिए। ये देखो, ये तो अब आपको पता ही होगा कि ये कहाँ से कहाँ तक चली, तो बोरी बंदर से चली। और बोरी बंदर के बारे में तो आई थिंक आपको अब सारी की सारी बातें याद हो गई होंगी, कब इसका नेम चेंज हुआ, कब जो है विक्टोरिया टर्मिनस बना, कब ये महाराज छत्रपति शिवाजी महाराज बना, कब छत्रपति शिवाजी बना, ठीक है। तो ये चीजें तो आई थिंक आपको क्लियर हो गई होंगी, अब कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं, ठीक है। और बेसिकली जो है ये बॉम्बे में है आपका, तो बॉम्बे लिख दो यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है। तो वो चीज़ अब मैं नहीं बता रहा हूँ जो मैंने आपको कल बता, बता चुका हूँ जो चीज़ें। अब यहाँ पर ध्यान से देखो, अब ये बोरी बंदर से जो है थाने तक चलती है आपकी पहली वाली पैसेंजर ट्रेन। अब ध्यान में आपको ये रखना है कि इनके बीच की जो डिस्टेंस थी वो कितनी थी, 34 किलोमीटर थी, ठीक है। और एक चीज और ध्यान में रखना कि ये जो आपका रेलवे ट्रैक था ना, अच्छा ये question ना बहुत ही, अ, मतलब एक अच्छा question है और काफी सारे बच्चों को ये चीज पता नहीं होगी आई होप, कि ये जो बोरी बंदर से लेकर के आपका थाने तक का रेलवे ट्रैक था ये किस टाइप का गॉज था, ठीक है ना। ये जो आपका रेलवे ट्रैक बना हुआ था ये किस टाइप का गॉज था, तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये वाला जो गॉज था ना ये ब्रॉड गॉज हुआ करता था। उस टाइम पे इन्होंने जो है सबसे पहली जो हमारी पैसेंजर ट्रेन चली वो किस पे चली, ब्रॉड गॉज पे। अब जिन्होंने सारी की सारी क्लासेस करी हैं उन्हें पता होगा ब्रॉड गॉज क्या होता है, बोलो फटाफट से। तो ब्रॉड गॉज जो है आपका रेलवे ट्रैक के बीच में इनके कितने आ, कितनी डिस्टेंस होती है, तो 5 फीट 6 इंचेस की। कितनी होती है, 5 फीट 6 इंचेस की। देखो सारी की सारी चीजें एक एक करके काम आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं, इसलिए मैंने आपसे बोला है कि सारी क्लासेस आपकी एक ना एक करके आगे आगे जुड़ी हुई हैं और आपको एक जब आप पहली करोगे तो दूसरे में काम आएगी, दूसरी करोगे तीसरे में काम आएगी, है ना। तो अब देखो ये ध्यान में रखना। अब दूसरी बात, ये जो बोरी बंदर है ये तो मैंने आपको कल ही बताया कि ये जो है आपका कौन से रेलवे कंपनी के अंतर्गत आता था, तो ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर रेलवे। तो इसको अब मैं जो है जी, जी I P R करके बोलूंगा, बार बार नहीं लिखूंगा इतना बड़ा कि ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर रेलवे, यही आगे चल करके क्या बन गया था, सेंट्रल रेलवे बन गया था। क्लियर है? तो ये समझ में आया। अब मैं जी, जी I P R लिखूंगा उसका मतलब क्या हो जाएगा। अब देखो ध्यान से, अब बात करेंगे जरा हम इस ट्रेन की। तो ये वाली ट्रेन के बारे में थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बातें समझना। सबसे पहली बात, ये वाली जो ट्रेन खींची गई थी, यानी कि इस ट्रेन को जो है थ्री इंजन्स के द्वारा, थ्री इंजन्स के द्वारा जो है खींचा गया था, यानी कि तीन इंजन का यूज किया गया था, या फिर लोकोमोटिव्स कह लो। उन तीनों लोकोमोटिव्स के जो नाम है वो भी आपको यहाँ पर पता होने चाहिए, ठीक है। क्या क्या नाम थे? एक तो जो लोकोमोटिव का नाम था वो था साहिब, दूसरे का नाम था सिंध और तीसरे का नाम क्या था, सुल्तान। तो ये तीनों जो है इंजन यूज किए गए थे किसको खींचने में, पहली रेलवे अब जो अपनी पैसेंजर रेलवे थी, ठीक है। अच्छा, अब दूसरी बात समझना यहाँ पे, ये जो बोरी बंदर से थाने के लिए अपनी ट्रेन गई ये वाली, इसमें कितने लोग बैठ के गए थे? तो इसमें ना 400 जो है गेस्ट बैठ के गए थे। अब भाई पहली वाली ट्रेन चल रही है, पहली बार चलाई जा रही है, तो उसमें आम आदमी तो बैठेगा नहीं। तो ये जो 400 गेस्ट थे ना, ये एक से बढ़ के एक डिग्निटरीज थे, ठीक है। क्या थे? एक से बढ़ के एक डिग्निटरीज थे। और अब भाई इतने बड़े बड़े लोग जो है अगर इसमें बैठे हुए हैं, तो पता है क्या किया गया, इनको यहाँ पर 21 गन्स की क्या दी गई थी, सल्यूट दी गई थी। तो ये भी चीज आपसे अगर कभी पूछ ले, बाकी ये आई डोंट थिंक कि पूछेगा, तो पहली वाली जो ट्रेन चली उसको 21 गन्स की सल्यूट भी दी गई। अब दूसरी चीज यहाँ पर ये समझना, आपसे पूछेगा कि इसमें कितने कोचेस थे जो अपनी पहली पैसेंजर ट्रेन चली कहाँ से, बॉम्बे कह लो या फिर बोरी बंदर कह लो, बोरी बंदर का जो स्टेशन था वहाँ से लेके थाने तक, इसमें कितने कोचेस थे? तो 14 कोचेस थे इसमें। कितने कोचेस थे भाई? 14 कोचेस थे। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगर आपसे पूछ ले ये वाली ट्रेन चली कितने टाइम, कितने टाइम ये जो है चली थी, तो 3:35 पीएम को जो है इस वाली ट्रेन ने चलना स्टार्ट किया था। कहाँ से? बॉम्बे से, यानी कि बोरी बंदर से। क्लियर है? कहाँ से चलना स्टार्ट किया? बॉम्बे यानी कि बोरी बंदर से इसने चलना स्टार्ट किया 3:35 पीएम को। समझ गए होगे ये वाली बात। <coughs> एक सेकेंड। अब देखो यहाँ पर फिर आपका मई 1854 में क्या होता है, ये पूरी कहानी आपको समझ में आई। ये पहली वाली जो हमारी पैसेंजर ट्रेन चली, इसके बारे में ऑलरेडी बहुत सारी बातें बता चुका हूँ। अब देखो यहाँ पर आपका आ जाता है मई 1854। अब यहाँ पर क्या होता है, इन्होंने अपनी ये छोटी सी तो यहाँ पे रेल अपनी चला ली कि भाई यहाँ पे आपका बॉम्बे से स्टार्ट हुआ और ये आकर के थाने तक आपकी पहुँच गई। अब इन्हें नीड हुई कि भाई थाने से आगे आपका एक कल्याण पड़ता था, ठीक है, यहाँ पर क्या पड़ता था, कल्याण पड़ता था। इन्होंने कहा कि अब हमें कल्याण तक भी जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपका ये क्या है भाई, बोरी बंदर है, ये आपका बोरी बंदर यानी कि बॉम्बे हो गया, फिर आपका थाने पड़ता था, इसके बाद में था कल्याण। अब यहाँ पर इन्हें पहुँचने के लिए ना इसके बीच में एक रिवर पड़ती थी, ठीक है, बीच में इसके कौन सी पड़ती थी रिवर, उल्हास रिवर नाम से एक रिवर थी। कौन सी रिवर पड़ती थी यहाँ पर आपकी, उल्हास रिवर। तो यहाँ पर ये जो उल्हास रिवर थी ना, तो इसके ऊपर इन्हें एक ब्रिज बनाना पड़ गया। यहाँ पर इन्हें क्या बनाना पड़ गया, एक ब्रिज बनाना पड़ गया अपनी रेलवे को इधर से उधर पहुँचाने के लिए। तो बात समझना, अब इन्होंने यहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक तो जो इनकी पहली वाली फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन थी वो पहुँचा दी। तो अब इन्होंने जब उस ब्रिज को बनाया तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछेगा कि सबसे पहला first passenger railway bridge, first passenger railway bridge, first passenger railway bridge आपका कहाँ पर बनाया गया, ब्रिज कहाँ पर बनाया गया, ठीक है। तो ये, या फिर आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि पहला रेलवे ब्रिज कहाँ पर बनाया गया, क्योंकि पैसेंजर रेलवे ब्रिज बोल दो या फिर रेलवे ब्रिज बोल दो, सबसे पहला यही था जो कि आपका थाने से कल्याण के बीच में उल्हास रिवर के ऊपर बनाया गया। क्लियर है, कब बनाया गया, मई 1854 में। ये वाली चीज़ ध्यान रहेगी, अब कोई दिक्कत परेशानी? अब यहीं से आप फिर चलते चलते एक चीज़ और ध्यान में रख सकते हो कि इसी ईयर यानी कि 1854 में ही क्या हुआ, जो आपका ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर रेलवे थी, इसने इसकी सबसे पहली वर्कशॉप बना ली। कहाँ पर? बाइकुला वर्कशॉप। बाइकुला वर्कशॉप अभी भी आपकी जो है फंक्शनेबल है। बाइकुला वर्कशॉप ये जो है अभी भी फंक्शन कर रही है वर्कशॉप। और ये कब बनाई गई थी? 1854 में। उस टाइम पर आपका सेंट्रल रेलवे जो है किस नाम से जाना जाता था? ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर रेलवे के नाम से। तो ये वाली चीज़ भी क्लैरिफाइड है क्या? तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सीआर की या फिर सेंट्रल रीजन या फिर जीआईपीआर ने अपनी सबसे पहली वर्कशॉप कहां पर खोली, तो बाइकुला में खोली। कौन से ईयर में? 1854 में। तो question कैसे भी घुमा घुमा के पूछे तो वो भी आपको अब जो है क्लैरिफाइड रहेगा। अब हम यहाँ पर बात करेंगे फिफ्टींथ अगस्त 1854, ठीक है। तो अब हम किसकी बात कर रहे हैं, एक बार कलर को चेंज कर लेता हूँ। फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1854। अब देखो क्या होता है, यहाँ पर आपने देख लिया इंडिया की सबसे पहली पैसेंजर ट्रेन कब चली, और वो एक तरीके से जो आपकी ऊपर वाली ट्रेन थी वो जीआईपीआर की भी सबसे पहली पैसेंजर ट्रेन थी। लेकिन अगर आपसे question पूछे कि आपका जो ईस्ट इंडिया है, कौन सा इंडिया भाई? ईस्ट इंडिया जो है, यहाँ पर ईस्ट इंडिया की सबसे पहली पैसेंजर ट्रेन कौन से ईयर में चली या फिर कौन सी डेट को चली, तो यहाँ पर आपकी बात आ जाती है फिफ्टींथ अगस्त 1854 पे, क्योंकि इस डेट को क्या हुआ, आपका ईस्ट इंडिया की सबसे पहली पैसेंजर ट्रेन चलती है। और किस किस के बीच में चलती है, तो आपका हावड़ा से लेकर के हुगली के बीच में, ठीक है। कहाँ से कहाँ के बीच में? हावड़ा से लेकर के हुगली के बीच में जो सबसे पहली ट्रेन है, कौन सी भाई? ईस्ट इंडिया की, वो चलाई जाती है। अब जरा एक बात बताओ खुद से सोच करके, जो मैंने आपको कल समझाया था उसके बेसिस पे अगर ये ईस्ट इंडिया में आपकी ये ट्रेन बनाई जा रही है या फिर जो पहली पैसेंजर ट्रेन चल रही है, तो ये किसने बनाई होगी, कौन सी कंपनी ने बनाई होगी? तो ईस्ट इंडिया रेल कंपनी, ठीक है। किसने बनाई थी ये वाली train? East India rail company ने। अगर question आपका दो तरीके से पूछ ले, ईस्ट इंडिया की सबसे पहली पैसेंजर ट्रेन कौन सी है या फिर आपका ईस्ट इंडिया रेल कंपनी के द्वारा बनाई गई सबसे पहली ट्रेन कौन सी है, तो वो है आपकी हावड़ा से लेकर के हुगली तक। क्लियर है, कौन सी है? हावड़ा से हुगली तक। अच्छा, इसकी डिस्टेंस याद रखना कितनी है ये डिस्टेंस, तो ये थी आपकी 24 माइल्स की, यानी कि अराउंड आपका ये 39 किलोमीटर जो है बैठता है। अगर मैं आपसे माइल्स की बात करूं तो ये 24 माइल्स हो जाता है, ठीक है। हाँ, क्लियर है ना सबको? देखो ये कितना हो जाएगा आपका, 24 माइल्स हो जाएगा। अगर माइल्स में पूछे, वैसे किलोमीटर में ही आपको आंसर जो है अपने याद रखने होते हैं। क्लियर हुआ? हावड़ा कहाँ पर है आपका? कलकत्ता के पास है। dfccil करवाते टाइम बताया था ना हावड़ा कहाँ पे है, याद आ रहा है सबकी, सभी को, ठीक है। तो वेस्ट बंगाल में आपका ईस्ट इंडिया की सबसे पहली एक तरीके से पैसेंजर ट्रेन चलाई गई थी। यहाँ पे ये वाली चीज भी क्लियर हो गई सभी को, है ना। चलो अब आते हैं अपने अगले वाले पॉइंट पे, 1855 में। तो देखो 1855 से जो आपका यहाँ पर आ, कुछ जो काम हुए हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर हम बात करेंगे फेरी क्वीन की, ठीक है। 1855, ध्यान से देखो ये ईयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके दो तीन चीज़ें निकल करके आती हैं। सबसे पहली बात, 1855 में यहाँ पर आपका एस्टेब्लिशमेंट करी गई, Bombay Baroda and Central India Railway की, ठीक है। किसकी करी गई? बॉम्बे, यहाँ पर लिख देता हूँ Bombay Baroda and Central Railway, and Central Railway की यहाँ पर क्या करी गई भाई? शुरुआत करी गई। ये भी एक तरीके से आपकी कंपनी थी और ये जो है फिर आपका आगे चल करके ईयर 1951 में इसको जो है एक तरीके से डिफंक्ट कर दिया गया, यानी कि इसका डिफंक्शन कर दिया गया और फिर इसको पूरा का पूरा सेंट्रल रेलवे में ही जो है मिला दिया गया। तो ये चीज़ ध्यान में रखना, 1855 में किसकी फॉर्मेशन हुई? Bombay Baroda and Central Railway की। क्लियर है? अच्छा, अब यहाँ पर दो तीन बातें और बहुत इंपॉर्टेंट है। 1855 में ही यहाँ पर आपका फेरी क्वीन को, ठीक है, यहाँ पर देखो एक बार कलर को फिर से चेंज करेंगे और यहाँ पर आपका लॉन्च किसको किया गया? फेरी क्वीन को। अब ये जो फेरी क्वीन है ना, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और रेलवे एग्जाम्स में तो भरमार पड़ी है इसके क्वेश्चंस की, तो हम लोग सारी की सारी चीज़ें इसके बारे में अब समझ लेंगे। ये जो फेरी क्वीन है ना, इसको दो अवार्ड मिल चुके हैं। एक तो ये क्या है, इसको सबसे पहला अगर मैं आपसे बात करूं, इसका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में है, ठीक है, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में इसका नाम है, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में। क्लियर है? क्यों नाम है भाई, क्या रीजन है इसका? तो इसका रीजन है it is the world's oldest steam, world's oldest, ध्यान देना, वर्ल्ड का सबसे पुराना है क्या? स्टीम इंजन। क्लियर है? क्या है? Steam engine in regular use, in regular use, यानी कि ये दुनिया का सबसे पुराना स्टीम इंजन है जो कि रेगुलरली यूज होता रहता है। क्लियर है? बात मेरी समझ पा रहे हो क्या? ये चीज क्लैरिफाई हुई आपको? रेगुलर यूज में जो है ये दुनिया का सबसे पुराना स्टीम इंजन है, इसलिए इसका नाम किसमें आ गया? गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में आ गया। अब दूसरा जो इसको सबसे इंपॉर्टेंट अवार्ड मिला हुआ है ना, वो मिला है यहाँ पर नेशनल टूरिज्म अवार्ड, ठीक है, नेशनल टूरिज्म अवार्ड इसको मिला हुआ है। नेशनल टूरिज्म अवार्ड कौन से ईयर का? तो 1999 का ये मिला है इसको, 1999 का नेशनल टूरिज्म अवार्ड। तो देखो भाई कितना इंपॉर्टेंट ये आपका स्टीम इंजन है फेरी क्वीन, तो ध्यान में रखना फेरी क्वीन को इंट्रोड्यूस कौन से ईयर में किया गया? 1855 में किया गया। लेकिन हम इसको क्या ऐसे छोड़ देंगे? नहीं छोड़ेंगे, इससे जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस हैं हम तो वो सारे के सारे करेंगे। तो अगर आपसे पूछ ले कि भाई फेरी क्वीन को यहाँ पर बिल्ड किसने किया था, सबसे पहले बनाया किसने था 1855 में और कहाँ बनी थी फेरी क्वीन, जो फेरी क्वीन है वो क्या 1855 से अभी तक कॉन्टिन्यूसली ऐसे ही काम कर रही है? ये सारे क्वेश्चन भी तो उठते होंगे ना, मैंने आपको सिखाया हुआ है। कभी भी कोई भी चीज सामने दिखे तो उसके सामने क्या लगा देना है? question मार्क, समझना है उसको, ठीक है। तो जिन लोगों में ये आदत आ गई है बहुत बढ़िया, जिनमें नहीं आई है तो लेकर के आओ भाई, ठीक है। चलो अब देखो समझते हैं इसको। ये जो है अगर मैं आपसे बात करूं किसने बनाया, तो इसको बनाया था किटसन कंपनी का जो नाम था बेसिकली, या फिर जिन पर्सन्स ने बनाया इसको, Kitson Thomson, Kitson Thomson and Hewitson, एंड हैविटसन, इन्होंने जो है इसको बनाया था किसको भाई? फेरी क्वीन को। कौन से ईयर में? 1855 में। और ये कहाँ बनी थी? इंडिया में नहीं बनी थी ये, ये बनी थी लीड्स में। कहाँ पर बनी थी? लीड्स में। लीड्स कहाँ पर है? इंग्लैंड में है। तो इसको बनाया गया था इंग्लैंड में और फिर ये इंट्रोड्यूस करी गई इंडिया में, फेरी क्वीन, ठीक है, ध्यान रखना। अब हुआ क्या कि भाई जब 1855 में इसको इंट्रोड्यूस कर दिया, बहुत बढ़िया, ठीक है, फिर इसने काम किया अच्छे से, ये इंजन अपना चला। लेकिन फिर हुआ क्या, इसको यहाँ पर वेट अ सेकेंड, इसको यहाँ पर ना 1895 में, 1895 में ना इसको एक नंबर दिया गया। ये चीज ध्यान में रखना, अक्सर पूछ लेते हैं कि ये जो फेरी क्वीन है इसका दूसरा नाम क्या है, इसको किस नाम से जाना जाता है। तो इसको ना एक नाम से और जाना जाता है, कौन सा नाम है? East Indian Railway, East Indian, East Indian Railway, East Indian Railway number 22, ठीक है। क्या नाम है इसका दूसरा? East Indian Railway number 22। अब ये नंबर 22 इसको, इसका जो नंबर है वो 22 कैसे पड़ा? क्योंकि इसको ना, इसका जब ये आई अपने, मतलब जब ये स्टीम इंजन इंडिया में उतरा तो इसका जो नंबर था, इसका जो फ्लीट नंबर था, इसका जो फ्लीट नंबर था यानी कि जो इसका जहाज नंबर था ना, वो नंबर था 22। इसको नाम दे दिया गया उस टाइम पे कि भाई ये नंबर 22 है। लेकिन अब तो हम इसे किस नाम से जानेंगे? इसको अब हम जानते हैं फेरी क्वीन के नाम से। अब देखो इसके बारे में बहुत सारे फैक्ट्स हैं जो कि आपसे अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं। ये अगर question आ गया ना तो बिल्कुल एकदम मजा सा आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पर फिर हुआ क्या कि ये 19, अब देखो 1855 में इसको लेकर के आए थे, तो धीमे धीमे ये इंजन आपका काम करता रहा करता रहा और फिर 1909 में क्या किया गया, इसको यहाँ पर रिटायर कर दिया गया, ठीक है, रिटायर कर दिया गया। तो फिर इसको ना उत्तर प्रदेश में यहाँ पे ये 1943 तक एक स्कूल में इसको रख दिया गया, बेसिकली कॉलेज था वहां पर इसको रख दिया गया। अब होता क्या है कि यहाँ पर आपका ईयर आता है 1972, ठीक है, 1972 में जो इंडियन गवर्नमेंट थी उसने क्या कहा, अब 1972 में अपना देश तो आज़ाद हो चुका है, तो इंडियन गवर्नमेंट ने कहा कि अब भाई ये तो जो है एक तरीके से हमारी जो है ऐतिहासिक धरोहर है, यानी कि हमारा ये क्या है, हेरिटेज है, तो इसको हम क्या करते हैं, संभाल के रख देते हैं। तो इन्होंने इसको संभाल करके कहाँ पर रख दिया, बोलो फटाफट से, नेशनल रेल म्यूजियम में रख दिया, ठीक है। कहाँ पर रख दिया इसको, 1972 में उठा के नेशनल रेल म्यूजियम में जो है इसको रख दिया। अब जब नेशनल रेल म्यूजियम में रखा तो मुझे बताओ जरा सब लोग फटाफट से, ये नेशनल रेल म्यूजियम है कहाँ पर? तो ये आपका पड़ता है चाणक्यपुरी में। कहाँ पर पड़ता है? चाणक्यपुरी में पड़ता है, जो कि आपका दिल्ली में है। तो देखो क्वेश्चन समझते जाना, यहाँ पे कितने सारे क्वेश्चन फ्रेम हो रहे हैं आपके, ये वाली चीज भी आपको ध्यान में रखनी है। नेशनल रेल म्यूजियम कहाँ पे? चाणक्यपुरी दिल्ली में है। अब देखो जब 1972 में हमने इसको जो है अपना नेशनल ट्रेजर घोषित करके इसको रख दिया अपना कहाँ पे, आ, अपना रेल म्यूजियम में रख दिया। अब हुआ क्या कि 1997 का टाइम आया, क्या हुआ? <coughs> सॉरी, अब देखो यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ 1997 में क्या होता है। 1997 में बेसिकली यहाँ पर इंडिया का, इंडियन गवर्नमेंट ने ना बीच में यहाँ पे palace on wheels, palace on wheels एक सर्विस स्टार्ट करी थी, अगर आपको याद हो, ठीक है। पैलेस ऑन व्हील्स क्या था, चलो इसके बारे में ही बता देता हूँ। अब इंडियन रेलवेज में ये भी काफी इंपॉर्टेंट जो है अपना प्लेस रखता है। तो ये जो आपका पैलेस ऑन व्हील्स है ये बेसिकली न्यू दिल्ली से लेकर के राजस्थान के जो रजवाड़े वगैरह हैं वहाँ तक के एरियाज के बीच में रेल सर्विस स्टार्ट की गई थी। और जो बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट गेस्ट होते हैं, इसका जो फेयर है वो बहुत ज़्यादा हाई हुआ करता है। और ये स्टार्ट हुआ था आपका कब, 1982 में, ठीक है। 1982 में पैलेस ऑन व्हील्स की स्टार्टिंग हुई और न्यू दिल्ली से लेकर के जोधपुर वाला एरिया हो गया, अलवर वाला एरिया हो गया, वहाँ पे राजस्थान का, वहाँ तक ये वाली ट्रेन आपकी जाया करती है। और इसमें जो है पहले रजवाड़े ही जाया करते थे और इसमें बहुत ही मतलब एक नंबर की फैसिलिटीज जो लग्जरी है वो बहुत ज़्यादा इसमें प्रोवाइड करी जाती थी, ठीक है। तो यहाँ पर अब पैलेस ऑन व्हील्स जो है आपका 1982 में स्टार्ट हो चुका था और ये 1972 में हमने इसे नेशनल म्यूजियम में डाल दिया। अब 1997 में क्या होता है भाई, सरकार के दिमाग में एक बात आती है कि क्यों ना हम, ये बड़ा ही लग्जरियस सा लगता है, ये जो स्टीम इंजन था ना, ये अपना जो फेरी क्वीन स्टीम इंजन है बड़ा लग्जरियस लगता है। तो 1997 में इसको हमने क्या किया, इस स्टीम इंजन को उठा के हमने किसको, फेरी क्वीन को, फेरी क्वीन को हमने उठा करके क्या कराया, बिल्कुल इसको हमने रिकंस्ट्रक्ट करा डाला, ठीक है। क्या कराया हमने, इसको रिफर्बिशमेंट कराया, रिकंस्ट्रक्ट एक तरीके से कराया। अब question यहाँ पर और अच्छे अच्छे बनते हैं, क्या बनते हैं, ध्यान से सुनना। लोको वर्क्स पेरम्बूर, ठीक है, क्या है आपका यहाँ पर लोको वर्क्स, यानी कि जो इंजन वर्क्स है बेसिकली कहाँ का, पेरम्बूर का। पेरम्बूर ये कहाँ पर पड़ता है आपका, ये बेसिकली आपका चेन्नई में पड़ता है, ठीक है। कहाँ पर पड़ता है भाई, चेन्नई में ये आपका पड़ता है। तो यहाँ पर इसका क्या कराया गया, रिस्टोरेशन कराया गया एक तरीके से पूरा का पूरा इसका रिकंस्ट्रक्शन तो क्या ही कहोगे, हम इसको क्या बोल देंगे, रिस्टोरेशन बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये लोको वर्क्स में जो है यहाँ पर इसका रिस्टोरेशन किया गया कौन से ईयर में, 1997 में, और इसको हमने लेकर के लगा दिया कौन सी ट्रेन में भाई, पैलेस ऑन व्हील्स के अंदर। और फिर यहाँ पर क्या हुआ, जो गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड्स मैंने आपको बताया था ना, वो इसको गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड्स में एंट्री मिलती है 1998 में। तो ये पूरी की पूरी आपको कहानी समझ में आई कि नहीं आई गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड्स में, क्लियर है? यहाँ तक सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी आई होप। तो फेरी क्वीन वाले जितने क्वेश्चंस बन सकते थे वो भी हमने देख लिए। तो ये कहानी अभी हमारी 1855 की चल रही थी, तो आपको पता चला कि टाइमलाइन से हम कैसे इधर से उधर पहुँच जाते हैं। थोड़ा सा फील हो रहा है आपको, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो यही चीजें हैं जो आपको समझनी है, यही चीज तो आपको कॉन्फिडेंस देके देंगी कि मुझे तो यार सब आता है, ऐसा कुछ मैंने छोड़ा ही नहीं है, ठीक है। तो देखो 1855 से हमारी कहानी चल रही थी। अब हम यहाँ पर एंटर करेंगे अपने नेक्स्ट वाले ईयर में। फेरी क्वीन वाली हमने सारी की सारी चीजें देख ली, जितने क्वेश्चंस बन सकते हैं फेरी क्वीन से। अब इससे बाहर तो क्या ही पूछेगा, ठीक है, किसी की हिम्मत नहीं है इससे बाहर पूछने की। चलो अब देखो और यार हमेशा कभी भी पढ़ना है ना तो ऐसे ताल ठोक के पढ़ो कि हाँ यार ये मैंने पढ़ लिया, अब इससे बाहर कोई पूछ के दिखा दे। एग्जामिनर में इतनी हिम्मत है तो इस जो मैंने पढ़ लिया है ना, इससे वो question पूछे और जितना मैंने पढ़ा है उससे बाहर question जाएगा ही नहीं। ये आपका एटीट्यूड होना चाहिए, तभी तो एग्जाम्स निकलेंगे, ऐसे कैसे निकलेंगे, है ना? तो जितना भी पढ़ना है पूरा का पूरा पढ़ डालो। आपको एग्जामिनर ने एक टॉपिक दे दिया ना, उसका पूरी की पूरी कहानी खत्म कर डालो, कहाँ से पूछेगा एग्जामिनर, है ना? बिल्कुल ताल ठोक के जानी है अपनी, बिल्कुल अंदर से आपके जोश एकदम दिखना चाहिए आपके चेहरे पे कि हाँ भाई मैं पढ़ के आया हूँ, ठीक है, कोई मुझे हिला नहीं सकता। चलो खैर देखो यहाँ पर अब अगर मैं बात करता हूँ, हम यहाँ पे पहुंच गए हैं अपनी कहानी को लेकर के। कहाँ पर पहुंच गए हैं भाई? ये आ गई आपकी डेट फर्स्ट ऑफ जुलाई 1856, ठीक है। कौन सा ईयर आ गया भाई अब? फर्स्ट ऑफ जुलाई 1856 आ गया। तो मैंने आपको फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन बता दी ईस्टर्न इंडिया की, फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन बता दी सेंट्रल इंडिया की, और पहले इंडिया की वो हो गई। अब यहाँ पर 1856 में क्या होता है ना, अब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं अपने सदर्न रेलवे की। किसकी बात करने वाले हैं? सदर्न रेलवे की बात करने वाले हैं। तो अब अगर आपसे यहाँ से question पूछ ले कि साउथ इंडिया की सबसे पहली पैसेंजर ट्रेन कब चलाई गई, तो वो फर्स्ट जुलाई 1856 को ही चलाई गई। किससे किसके बीच में चलाई गई, तो वही वो भी देख लेते हैं फटाफट से। तो ये आपका ना टोटल डिस्टेंस की अगर मैं आपसे बात करूं, टोटल डिस्टेंस पड़ती थी 97 किलोमीटर की। इस साइड आपका था रोयापुरम, ठीक है, कौन सी जगह थी? रोयापुरम। और ये जो है बेसिकली मद्रास में पड़ता था, मद्रास में आपका रोयापुरम पड़ता था। और फिर ये जाती है यहाँ पर अरकोट तक, ठीक है, जो अरकोट है, और अरकोट में वालाजाह रोड करके प्लेस था एक, वालाजाह रोड, क्लियर है, वालाजाह रोड जो है यहाँ तक आपकी ये वाली यहाँ पे पहली पैसेंजर ट्रेन चलती है। कितनी डिस्टेंस है भाई? 97 किलोमीटर की है। कब बनी ये? फर्स्ट जुलाई 1856 को बनी। यहाँ तक सारी की सारी चीजें क्लियर हुई क्या? बोलो फटाफट से। अच्छा, अब एक चीज का आंसर खुद से मुझे बताओ कि ये वाली जो रेलवे है, ये अगर मैं आपसे बात करूं रोयापुरम से लेकर के वालाजाह अरकोट वाली, ये कौन सी रेलवे ने बनाई होगी, कौन सी रेलवे कंपनी ने बनाई होगी? बोलो फटाफट से। तो ये बनाई है मद्रास रेलवेज ने, ठीक है। ये होता है, आपने अगर चीजें समझ रखी हैं तो उसका मतलब उसमें आप ना चीजें अपने आप बता सकते हो। अब आपको इतनी सी इन्फॉर्मेशन हो गई कि कल की क्लास, कल की क्लास में साउथ में भाई मद्रास रेलवे था, ईस्ट में ईस्ट इंडिया रेलवे था, और आपका सेंट्रल रीजन में जीआईपीआर हुआ करता था। तो आप सारे question अपने आप बता सकते हो इन सब के आंसर तो, है ना। बोलो हाँ फटाफट से, क्लियर हुआ क्या? अच्छा, अब इसी ईयर क्या हुआ आपका 1856 में ही, मैंने आपको बताया था ना, 1856 में ही क्या हुआ, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ये बताया था कि आपका जो फेरी क्वीन है उसका रिस्टोरेशन कहाँ हुआ, तो उसका रिस्टोरेशन कहाँ हुआ था भाई? पेरम्बूर में हुआ था। और 1856 में ही जो मद्रास रेलवे की सबसे पहली वर्कशॉप है, मद्रास रेलवे की सबसे पहली वर्कशॉप यानी कि फर्स्ट वर्कशॉप है, वो ओपन होती है आपकी कहाँ पर? पेरम्बूर में, ठीक है। तो चीजें ना बिल्कुल बिल्कुल जुड़ी हुई हैं चीजें, है ना, कहीं कुछ जाना ही नहीं है। सारी की सारी चीजें अपने माइंड में आपको क्या करते जाना है, जोड़ते जाना है। समझ गए क्या? बोलो हाँ। अब देखो यहाँ पर 1856 में ही एक छुटकू सा इवेंट और हुआ। मैंने आपको बताया था कि बॉम्बे से लेकर के थाने वाला जो रोड था वो हमने आगे कहाँ पर जोड़ दिया था, कल्याण तक जोड़ दिया था। अब यही जो बॉम्बे थाने वाला रेलवे ट्रैक था ना, बॉम्बे थाने वाला, ये हमने और आगे इसे एक्सटेंड कर दिया। कहाँ तक एक्सटेंड किया है इस ईयर में हमने? खोपोली तक, ठीक है। कौन से ईयर तक, कौन सी जगह तक कर दिया? खोपोली तक हमने इसको एक्सटेंड कर दिया। बाकी ये अलग से पूछा नहीं जाएगा, बट तब भी थोड़ा सा 1856 की कहानी चल रही है तो ये हम क्यों ही छोड़ेंगे, है ना, नहीं छोड़ेंगे। क्लियर हो रही है ना मेरी बात? चलो अगली बात पर आते हैं, अपने अगले वाले ईयर पे आ जाते हैं। अच्छा, आपको ये लग रहा होगा सर ये तो दो तीन ईयर ही खत्म नहीं हो रहे आज, बट कोई बात नहीं, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन रहे हैं तो यहाँ पे आपके ईयर लग रहे हैं, कोई बात नहीं। ये आपका टाइम जो है बिल्कुल आपको ऐसे सोचना है कि ये सब मेरा इन्वेस्ट हो रहा है, ये चीजें, ठीक है ना। चलो अब देखो, ईयर आ जाता है अब अपने पास में 1858। कौन सा ईयर आ जाता है? 1858। और अब इस ईयर में क्या होता है आपका, एक और रेलवे कंपनी लॉन्च कर दी जाती है, the eastern, the eastern Bengal railway, the eastern Bengal railway. तो ये कंपनी और लॉन्च कर दी जाती है। अच्छा, ये मैं आपको इतनी सारी कंपनीज के नाम क्यों बता रहा हूँ, ये आपको आगे चल के पता चलेगा, ठीक है। क्योंकि अभी ना आपको मैं स्टार्टिंग में जब चीजें बताता हूँ ना तो बच्चों को पता ही नहीं चलता भाई ये चीज बताई क्यों जा रही है, उससे ना आपका बेस बन रहा है। अभी आपको आगे की एक दो क्लास में पता चलेगा मैं क्यों इतना जोर दे रहा था ये हर ईयर में कंपनी बताने पे। क्लियर है? जैसे कल वाली क्लास का फायदा आज मिल रहा है ना, आज की क्लास का फायदा भी आपको अगले दो तीन क्लासेस में मिलता रहेगा। चलो खैर, अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं थोड़ा सा ट्राम के बारे में। हुआ क्या कि 1858 के बाद से आपका जो टाइम पीरियड स्टार्ट होता है 1873 की बात करेंगे हम सीधी, फिर हम यहाँ पे पहुँचने वाले हैं 1873, क्योंकि यहाँ पर जो है फिर ये तो अपनी रेलवे यहाँ पे फिर चलती रही आराम से, कोई दिक्कत हुई नहीं हमें। और 1855 में वो सब स्टीम इंजन इन्होंने बाहर से मंगाने शुरू करे, कोई दिक्कत नहीं हुई। लेकिन 1873 में जो है ट्राम सर्विसेज स्टार्ट कर दी गई। क्या स्टार्ट कर दी गई भाई? ट्राम सर्विसेज। तो हमें थोड़ा सा ट्राम सर्विसेज के बारे में देखते हैं कैसे कैसे डेवलप हुई, और यहाँ से अगर question बना तो क्या बनेगा। देखो ध्यान से पूरी एक बार आप इसको डेट ही के साथ देख लो, क्योंकि हम पहले पहले वाली चीजें डेट के साथ में देख रहे हैं। तो ट्वेंटी फोर्थ फरवरी 1873 को क्या होता है, ध्यान से देखना, ट्वेंटी फोर्थ फरवरी 1873। अब इस डेट को जो है इंडिया की सबसे पहली, इंडियाज फर्स्ट, ध्यान देना, इंडियाज फर्स्ट जो ट्राम सर्विसेज हैं, फर्स्ट ट्राम वे बेसिकली जो है ट्राम वे या फिर ट्राम सर्विसेज बोल दो, ये लॉन्च करी गई, ठीक है। ट्राम वे जो है या फिर ट्राम सर्विसेज लॉन्च करी गई। और ये जो ट्राम सर्विसेज थी ना, अच्छा ट्राम सर्विसेज समझना क्या होती है, इसमें बेसिकली आपको एक रूट बना दिया जाता है रोड के बीच में और उसके ऊपर जो है गाड़ी चलती है। अब यहाँ पे ये जो इंडिया में सबसे पहली ट्राम सर्विसेज चलाई गई ना, वो यार देखो गाड़ी तो इन्होंने ऐसी रख दी इसके ऊपर, चलो ठीक है एक गाड़ी इन्होंने ऐसी रख दी। अब ये जो गाड़ी चलाई जा रही थी ना, इसके आगे कोई इंजन वगैरह कुछ नहीं लगा था, इसके आगे ना घोड़े लगे हुए थे। क्या लगे हुए थे? घोड़े। यानी कि ये जो है एक तरीके से घोड़ा गाड़ी थी, एक तरीके से ही क्या था, हॉर्स कार्ट थी, लेकिन वो बस एक स्पेसिफिक रोड पे चल रही थी, तो उसको हमने क्या बोल दिया, स्पेसिफिक रूट पे, क्योंकि ये चल रही है रेल के पहिए जैसे नीचे लगा दिए हैं, तो हमने उसको बोल दिया ट्रामवे। तो ये पहला ट्रामवे कहां पर चला पता है क्या किसी को? फटाफट से कमेंट करके बताओ अगर किसी को पता है।
आ, किसी को नहीं पता। चलो खैर देखो, इसकी जो डिस्टेंस थी, चलो ठीक है, पता है भाई उसको। तो इसकी जो डिस्टेंस थी 3.8 किलोमीटर थी, ठीक है, कितनी थी भाई? 3.8 किलोमीटर थी। और किस किस के बीच में चली? तो ये कलकत्ता में चली थी। कहाँ पर चली थी ये? कलकत्ता में चली थी। और जो आपका जगह है वो सियालदाह, कौन सी जगह है भाई? सियालदाह है। और दूसरा वाला जो जगह थी सियालदाह के पास में ही पड़ता है आर्मेनियन स्ट्रीट, ठीक है, क्या पड़ता है? आर्मेनियन स्ट्रीट पड़ती है। वहाँ से लेकर के वहाँ तक आपकी ये ट्राम सर्विस जो है लॉन्च करी गई थी। तो समझ में आ पाई कि आपको ये वाली चीज क्लियर है? चलिए अच्छा, इसके पहले ना मैं आपको ये 1873 की कहानी पे हम पहुँच गए, इसके बीच में ना एक इवेंट और बताता हूँ आपको। अच्छा सा ये question बन सकता है आपका यहाँ पर, देखो जरा इसको ध्यान से। अगर आपसे यहाँ पर पूछ लिया जाए फर्स्ट इंडियन रेलवे वर्कशॉप, क्या question पूछ लिया जाए, कलर को एक बार मैं चेंज कर देता हूँ, first Indian, first Indian railway workshop, first Indian railway workshop ये कहाँ पर खोली गई? अच्छा, मैंने आपको ऊपर जो है पेरम्बूर वाली वर्कशॉप के बारे में बताया था, वो कौन सी थी? लोकोमोटिव वर्कशॉप थी ना वो। अच्छा, अब अगर पूछे फर्स्ट इंडियन रेलवे वर्कशॉप कहाँ पर है, तो ये आपकी 1862 में फॉर्म हुई है। कब हुई है? 1862 में फॉर्म हुई है। और कहाँ पर बनी थी ये? तो ये बनी थी जमालपुर में। इसका नाम था जमालपुर वर्कशॉप। और जमालपुर कहाँ पर है फटाफट से बताओ, जो बिहार के बच्चे हैं उनको पता होगा, ये मुंगेर के पास पड़ता है, ठीक है, मुंगेर के पास है बिहार में। तो ये जो है पहली वर्कशॉप थी इंडियन रेलवेज की, यानी कि रेलवे को लेकर के। बाकी वो इंजन आपका लोकोमोटिव वाली वर्कशॉप थी कहाँ पर? पेरम्बूर में, वो मद्रास रेलवे ने बनवाई थी। क्लियर है, समझ में आ रही है क्या ये वाली चीजें? अच्छा, यहाँ पर बेसिकली ये जो है आपका इंडस्ट्रियल जो भी यूनिट्स थी, यहाँ पे आयरन व आयरन या स्टील का जो भी यूज करना होता था, मिल्स वगैरह जो थी वो यहीं पर बनी हुई थी। पहले सबसे पहले जो इंडस्ट्रियल यूनिट्स थी वो यहीं इसी वर्कशॉप में आपका यूज करी गई थी। तो यहाँ तक की सारी की सारी चीजें आपको क्लियर हो पाई हैं क्या? हाँ जी, फटाफट से बताओ। आई होप कि समझ में आ गया होगा। एंड uh, बहुत अच्छे से मेहनत करो यार। देखो मैं, मैं ना, मुझे ना मॉक टेस्ट लेने में थोड़ा सा अपने आप से ये डर लग रहा है कहीं आप लोग मुझे बहुत ज़्यादा निराश ना कर दो, ठीक है। तो प्लीज़ अच्छे से याद करके रखना, और मैं क्वेश्चंस ना कहीं से भी पूछूँगा, कैसे भी घुमा फिरा के पूछूँगा, सो हर चीज़ बहुत अच्छे से देख करके रखना, ठीक है। और, uh, खैर यही सारी की सारी चीज़ें हैं, अच्छे से पढ़ते रहिए, ठीक है, और मेहनत करो यार, ठीक है। फिर आज का सेशन यहीं पे एंड करूँगा। बाकी you know बहुत ज़्यादा आप अगर समझ पा रहे हो इस चीज़ को कि कितनी सारी टेंशन रहती है, बहुत ज़्यादा हेक्टिक चीज़ें चल रही हैं। आपको पता है कि हमारा जो अभी बेसिकली एनवायरनमेंट चल रहा है, फिर आसपास का जो नेबरहुड है उसमें भी सब कुछ हर जगह से सैड न्यूज़ ही आती रहती है। तो ऐसी चीज़ों में माइंड को आप लोग, मुझसे बहुत से बच्चे बोलते हैं कि सर ऐसा टाइम चल रहा, कोरोना की न्यूज़ आ रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, तब भी हम कैसे पढ़ें। जब मैं आपको इतना, इतना कंसंट्रेट होकर पढ़ा सकता हूँ, मेरे घर में ही जब पेशेंट्स हैं तो, तो उसके बाद में भी मैं आपको चलो चीज़ें करा रहा हूँ कुछ टाइम के लिए, तो आप सोचो ये चीज़ कि क्या आप नहीं पढ़ सकते हो सारी की सारी चीज़ों को छोड़ के थोड़ा सा टाइम निकाल के, ठीक है। तो इन चीज़ों को सोचो और पढ़ाई करो। देखो मेहनत का कोई भी सब्सटीट्यूट नहीं होता है, जो चीज़ पूरी करनी है वो करनी ही है। इन चीज़ों के पीछे मत भागो कि मैं ये थोड़ा सा शॉर्ट पढ़ लेता हूँ, ये शॉर्ट पढ़ लूंगा। मेहनत का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। अभी आपके पास में बहुत टाइम है, बहुत सारी चीज़ें कंप्लीट करनी है, सब कुछ कंप्लीट करना स्टार्ट करो। धीमे धीमे रीजनिंग मैंने बताई थी, पढ़ना स्टार्ट करो, पढ़ी कि नहीं पढ़ी, यहाँ पे आपके पूरे के पूरे मैटर करेंगे। अब सोचो यहाँ पे 12 क्वेश्चन आने हैं, 12 में से अगर कोई यहाँ पे अगर गलती से 8 क्वेश्चन करके आ गया वो तो बहुत नीचे चला जाएगा, है ना। 12 में से 12 अटेम्प्ट करने हैं। क्वांट्स में आपको 24 में से 24 अटेम्प्ट करने हैं कैसे भी। फिर आपका यहाँ पर जो जीएस आएगा, जीएस में भी आपको 24 में 24 अटेम्प्ट करने हैं। रेलवे की History आएगी, इसमें भी 24 में 24 अटेम्प्ट करने हैं, क्योंकि क्वेश्चन छूटेंगे यार। क्वेश्चन आपके सीआरएम में छूटेंगे, क्वेश्चन आपके इकोनॉमिक्स में छूट सकते हैं, इन सेक्शन में छूट सकते हैं, हो सकता है जीके में एक आधा क्वेश्चन छूट जाए। तो यहाँ पर रिसिप, तो यहाँ पर आपके पूरे में पूरे मार्क्स आने चाहिए उसके लिए। मेरी बात समझ रहे हो? तो ये सारी की सारी चीजें हैं, अच्छे से पढ़ाई करो आप लोग, ठीक है। And wish you all the best. Thank you so much. <coughs> Uh, thank you so much. God bless you all. Take care and bye bye.